मिलकी मश्रूम की संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो को अन तक देखें इदि कोई कन्फिजन हो तो आप में कॉल भी कर सकते हैं थैंक्स आज मैं आपको इस वीडियो में मस्रूम के बारे में बताने वाला हूं यह देखिए मेरा मस्रूम फार्मिंग है और मैंने मस्रूम लगाया हुआ है तो मैं आपको एक एक करके जो है सारे मस्रूम के बारे में बताने वाला हूं ठीक है बहुत ही आसान है आप हमारी साथ आ से अब कीसी पहले है कि मेरे पास यह फारमालीन है और यह बेवेश्टीन है और यह चैं zwar आसानी से मारकेट में वप्ण हो जाता है र आप किसी भी खाद वीजबंडार के दूकान से इस बेवेश्टीन को आप खरी सकते हैं और जो मैवेशी का जो दवाई का दुकान होता है आप वहां से फर्वारियर को पर्चेस कर सकते हैं यह आसानी से मार्केट में मिल जाता है और यह चुना है यह आप लोगों को पता होगा कि आप कहीं से भी किसी भी किराने के दुकान से या हार्डवेर के दुकान से आप तो इससे पहले आप हम से काफी दूर है तो आप जो है इसको फिलिप कार्ड या अमेजन से आप इस पॉन को मस्रूम के बीज को करते हैं क्योंकि जो हैं सिर्फ करने का बीज होता है लेकिन ये कवग जाल होता है ठीक है आएए हम चर्चा को आगे बढ़ाते हैं यह हमने एक टब लिया हुआ इसमें जो है एप्रॉक्स बीस लिटर या पंदर लिटर जो है पानी होगा इसमें तो आपको क्या करना है चार इसको हम डाल दिया हमने और यह चुना है चुना भी आप इसमें डाल दिये चुना जो है पानी को साब करने का काम करता है जो भी किटानू होता है जो भी विसानू होता है उसको मारने का काम करता है चुना और यह फरमलीन है इसका गंद काफी तीखा होता है तो इसको जो है ना आप सांस के माधिम से ता कि लिए भी वहानीकारक होता है और कि लिए रिवाद हम चाहए प्रामलीन है इसको भी हम ने एक ढाल दिया अब हम क्या करेंगे इस को अच्छी तरह से मिला लेंगे हम और मिल्की मश्रूम को लाने का जो आसान तरीका है आप इसको भूसा में लगाईए अब स्पानी में हम क्या करेंगे इस भूसे को हम डाल देंगे हमने क्या किया इस भूसे को डाल दिया है और फिर डालने के बाद हमें सुचा करेंगे अच्छी तरह से मिला लेंगे अब है कि कितना पानी में कितना भूसा डालना चाहिए इसके बारे में जो जानकारी हमारे पास उपलर्द है और जो हमने लगाया हूआ है और जोसका अच्छा है है एक सोल लिटर पानी में आपको क्या करना करना है और इसको अच्छी तरह से जो भीगा के इसको जो है बारा से सोला घंटा के लिए इसको ठाक कर रख दिया जाता है चलिए हम भी इसको ठाक करेंगे इसको कल जो है बारा से च्छाया में सुखा ले में सुखाने के बाद फिर क्या करेंगे हम वो आपको पताइए अगले वीडियो में ख्रीक है आप धाया हैं आज हमारा हम नेकल धिया हुआ था सेम टाइम में आज इसको 24 सीद के लिए छोड़ दीए हैं देखते हैं इसको मैसा करते हैं को अब हम क्या करेंगे इस पानी को मिसे निकाल लेंगे हम ठीक है ना चलिई निकाल लेते हैं इसको ऐसे पानी निकाल लेंगे अब करेंगे इसको जो है फिला देंगे चाहिए फिला देंगे फिला देंगे सब पानीज़ पूरी तरह से इस से मतरा कंभी कम है हमने पतली का निकाल दिया है ठीक है न इसको क्या है फिलादना यह थादर के लिए ओर इसbaar देखने ang picked the तक पानी नहीं करना चाहिए हम देख रहे हैं और यह थोरा सा पानी थीग है न इसको क्या करेंगे दो गंटा के लिए छोड़ देंगे हम इसे पानी है वह बहुर आ जाएगा ठीक है चलिए मिलते हैं दो घंटे के बार चलिए अब हमने इसको दो गंडा पले हवाम दिया था अब देखते हैं कि इससे क्या पोजिशन है ये इसको ऐसे हाथ में लेना है और गार्णे से पानी नीचे नहीं गरना चाहिए हम देख रहे हैं कि पानी नीचे नहीं आ रहा है इसका मतलब है कम से कम इसमें 70 या 60% नमी होना चाहिए ठीक है ना अब यह जो है इसको बैग में क चाह रखेंगे तो इसको क्या करना है इस तरह से बैक को आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं ठीक भागा लादो तो इसको बैग वाप इसका लूक अच्छा हो इसके लिए आप इस भागे को इस तरह से बांद दीजिए गयों कटिंग रूभ और यहाँ पर हमने क्या बांद दिय कि आप इसको उल्टा कर लेजिए इससे क्या होगा कि फ़स लूप थोड़ा इसका अच्छा हो जाता है और ये मेरे पास मस्रूम का बीज है इसको आप रवर खोल लीजिए सबसे पहले खोलने के बाद क्या करना है आपको खोल लिया है और इसको हटा देंगे हम इसके बाद ये इसको प्लोफी लाव को शावी रखने के लिए जल्दी को बढ़ता लाव कर दो को जल्दी लाव इसको एसे करके लूज कर लेडा है तो कि इसलिए क्या होगा इसको बहुत जल्दी फेलेगा और यहुँ के दाना पर फिला गया गया इसको हम चाहा करते हैं इसी साफ सुथा जगह में निकाल लेते हैं इसको हमने निकाल लिया है इसके बारे में आप कैंछान आपथे करेंगे ढिख दिखाना चाहिए साफ सुथरा ौणा चाहिए चिपचिपा बीच बहुत ही खराब होता है उसकी जो उतपादन सब्समता होती है बहुत ही कम हो जाती है तो आप इसको देखिए तवसक कैमरा को नजीक लाइए तक कसान नहीं कोंड़ी दिखाना चाहते हैं ये बीच देखिए बहुत ही सुध है और बिल्कुल जरा सब्सक्राइब चिपचिपआः नहीं है यद्धी बीज चिपचिपआः हो तो वह जो है न सही से उत्पादन उसका नहीं हो पाता है तो छाल लखे और कोई भी बीज जयादा सटा हुआ नहीं होना चाहिए इसको तोर के अलग कर लेना चाहिए इससे क्य तेल इसको में ćजाल बोलता है वह बहुत जल्दी रन करता है फैलता है रहे थेकं आ तो इसे हम चाहरेंगे सबस्क्राइब नीचे में थोड़ा सा एस्पॉन डालेंगे करेंगे कि दो या तीन इंच का जो है हम भुसा का परत लेंगे हैं यह यह बुसा है इसे हम क्या करेंगे, इस तरह से हमने क्या क्या परत डाल दिया है, अब चा करेंगे हम यह this one है, इस पोन को हम इस तरह से इसको बोलते है रिंग मेथर हम इसको आप चारो साइब गोला काल करके आप डाल दीजिए एक है ना? इसको हम चाह बोलते हैं यह हो गया इसको करना यह आप देख रहे हैं तो दिखाए इसको कामरा को नजीक लाइए यह आप लोगों को दिखाए पर रहा होगा यह पूरी तरह से रिंग मेथर से है ठीक है ना और हमें इस तरह से स्पॉन डाला हुआ है तीन से चार इंच के ले चलिए फिर हम क्या करेंगे इस फिर स्पॉन डालेंगे हम यह 10% के हिसाब से स्पॉन डालता है 10% का मतलब है कि एक केजी हुसा में जो है 100 ग्राम बीज होना चाहिए ठीक है यह जो है आप अपने हुसे के वेट के हिसाब से आप बीज को देख लेंगे आप लोग कितना बै है कि यह हमारा क्या है तीसरा लेजर है कि तीनीची का हो गया होगा फिर हम च् LI क्या करेंगे इस तरह से इसतर्ण डालेंगे हम किस्तरusta करने बिर उस तरह से रहें कि इस तरह से हम जाह करेंगे यह उस नहीं परत है कुंद हैं इस त्रש अंकर चाहले बार कि यह बश्री बारा है घड़ दालने के बार हम हम ऑद के अधाई छॉट को बांद देना है जитना जोर से आप इसको टैट कर सकते हैं कर लिए अंदर का हवा पुरी तरह से निकल जाना चाहिए फिर करेंगे इसको एक पेंसी लेकर चेद करने के लिए ऐसी ज्या करेंगे इसको इस तरीके से इस तरीके से हम क्या करें इसको हमने इसको बांद दिया और आपको क्या करना है इस सांस लेने के लिए इसमें छेद कर दिना है आट-दर जिवा छेद कर दिना है जल्दी कोई भी चीज लाओ इस ने दिख रहे हैं तो जाले लाओ यह पेन है तो हमने क्या चाहिए इस पैन से ही वन तू थ्री प्र फाइव शिक्स एट नाइं टेन अलेवन हमें इस पर छेद कर दिया अब हम क्या करेंगे इसको अंधेरा कमरा होना चाहिए इसको अंधेरे कमरे में रखेंगे हम ठीए अंधेरा कमरा में आजाओ इसको रखेंगे हम आजाओ कि आपको फ्रेस दिखाई ने देगा यह बिल्कुल अंधेरा जगा रहा है हमने चाहिए इसको यहां पर लग दिया ठीक है और यह 15 से 20 में जो है ना पुरा वैक हो जाएगा ठीक है आई हम आपको ले चलते हैं 20 के ब क्या रहें बीज डाल रही हमने कैसे-कैसे किया था आज यह पकावी करें है और यह बैक हाई हम बदेख रहें यह हम इसकी कशेकर यह हम इसकी जानकार्या आपको देर поп यह आप देख रहा है बीस दिन के बाद का बैक है अब केसिंग कैसे करते हैं कीसिंग क्या होता है यह बरảo पारज走 है और यह अब बालू है और यह मतला करेंगे साथ मितलर में सत्र पैसा आपको गोबर далे तुप इस पेशर आपको बालू चाहिए और दर्फ पेशाहा है नोगे हम क्यार करें तीनों का मिस्टन बनाएंगे मिस्टन गाने करने के बाद दस दिन के बाद इसमें से फ्रूटिंग आना सुरू हो जाएगा ठीक है ना तो आईए हम बले अन्दाज से लेते हैं अप्रॉक्स ये इतना जो है इतना ज़्यादा हो जाएगा एक बेक के लिए ये आपका बर्मी कमपोश हो गया और ये जो है ना बालू ठीक है यह बन गीये आपका केसिंग मिटी क कहा जाता है त्वेह ना इसको मची तरीका आसे मिला देंगे कर और मिलाने के बाद कि अधिक्त करेंगे इसके ओपर एक लेयर में ऴिच्छ हा देंगे लेयर जो बेट से फ्रोटिंग आएगा हम क्या करते हैं हम मात्र हाफ इंच का लेयर बठाते हैं हाफ इंच मिचा होता है कि इसके उपर बहुत जल्दी कवगजाल फैल जाता है और फिर फ्रोटिंग होना सुरू हो जाता है तो आए हम देखते हैं यह केसिंग मिती है पिश्वा पुछादो करना है इसको अंधेर क nombreux रख् gle motiv के बार एक चीज़ का आपको ध्यान रखना कना उसके में रखते हैं वी पूरी तरइ से उप चाड़ित होना चाहिए ईके इस्ट्राइस मतलब है मैं किसी मिलिए का जिवानू या विसानू का कोई प्रकॉप नहीं होना चाहिए दिरूम आपका गंदा गंदा रहेगा तो मस्लूम उस रूम में नहीं हो पाएगा और यह भी प्रयास रखें कि उस रूम में जो कोई बाहरी व्रक्ति ना जाए क्योंकि बाहरी व्रक्ति के साथ जो है उस सरीर क साथ को जिवानों विसानों का प्रविस हो जाता है जिससे मुस्लूम को नुक्सान पहुंचता है यह हम ने क्या किया पस उपर से हमने ढग दिया इसी बोलता है केशिंग मिटी या केशिंग पर बोलते हैं आप चाहे तो तीन इंच कर सकते हैं दो इंच कर सकते हैं लेकिन हम जो है ना जो हमारा अनुभव है हम उसको बहुत ही कम मातरम करते हल्का सब्धक देते हैं इसको लोग पुरा अंधीरा है अंधीरा नहीं होगा तो मस्तुम आपका इसमें से नहीं यहां पूंभण देखते हैं कि अधीरा और आपको आपको सारे दिखाने वाले है इस मुझा नवसकार आई यह देखते हैं सब्धक को डाला हुआ था अंधेरे कमरे में और अधियान से देखिए यह जो वाइड वायट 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 वैट यह यह कवर जाल फैल चु ठीक है न मेरे पास और भी बहुत सारी बैग है मैं आपको दिखाता हूँ आज देखिए यह सारा बैग पर आप देख रहे हैं किस तरह से जो है उन्हें रण कर रहा है और यह जो है तीन से चार्टिंग कंदर कर देखा बदा हो जाएगा आप इस बैग को देखिए और यह भ है तो मैं आपको सारे मस्रूम दिखाना चाहता हूँ यह किस तरह से इसका कवाग जाल फैला हुगा है देख रहे हैं ना यह मिल्की मस्रूम हमने आपको इस वीडियो के माध्यम से जानकारी दिया है कि आप एक चोटे से कमरे में और बहुत कम पुंजी में कम लागा से और आप अच्छी खासी मोटी कमाई कर सकते हैं चलिए मिलते हैं अगले भाग में किसी नए वीडियो के साथ थैंक्स